जय हिंद, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज हम कुमाऊं यूनिवर्सिटी नैनीताल में जो bed counseling का रिज़ल्ट जारी हुआ है उसी के संबंध में चर्चा करेंगे। हम इस वीडियो में जो सारे आपके डाउट्स हैं कि अगर आपके नंबर कम है और आपको कॉलेज अलॉट नहीं हो रखे हैं तो आप क्या स्टेप्स करेंगे, या फिर आपको जो अपनी इच्छा अनुसार अपनी प्रेफरेंस के अनुसार गवर्नमेंट कॉलेजेस नहीं मिल रखे हैं तो क्या करें। इस बार जो कट ऑफ है वो थोड़ी सी हाई गई है, तो सारा विश्लेषण हम विश्लेषित जो चर्चा है उसको करेंगे, तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। बाकी हम इस पर भी चर्चा करेंगे कि इसमें जो इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट्स हैं जिनका एडमिशन अभी होना है वो क्या-क्या लेके जाएंगे, इस पर भी चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले हम इसी पर चर्चा करते हैं कि आपको क्या-क्या इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट्स लेकर जाने हैं। उसके बाद हम ये चर्चा करेंगे कि नंबर कम है तो आप क्या करेंगे, सेकंड counseling के लिए वेट करें अथवा आप हाँ, जो भी कॉलेज अलॉट हुआ है वहाँ पर आ, जो है एडमिशन ले लें। तो बने रहे। तो सर्वप्रथम मैं आपको डॉक्यूमेंट्स आपको बता देता हूँ। ये डॉक्यूमेंट्स आपके जो अलॉटमेंट लेटर है वहाँ पर भी होगा, नीचे साइड आप देखेंगे तो एक एक करके आप यहाँ पर देख सकते हैं। जैसे उपरोक्त महाविद्यालय परिसर में जो भी यहाँ पर चीज़ें हैं आप देख सकते हैं। तो एडमिशन आप 18 से 25 तारीख तक यहाँ पर जो है करवा सकते हैं। प्रातः 10 बजे से 3 बजे तक आप उसमें प्रवेश ले सकते हैं। यहाँ पर जो भी आपके स्नातक परास्नातक की है वो मूल अंक तालिकाएं आपको चाहिए होंगी। साथ में आपकी जो आरक्षण श्रेणी जो भी है मूल प्रमाण पत्र अगर लागू हो तो वो आप ज़रूर ले जाएं, नहीं तो आपको अधिमान अंकों के सभी चीज़ें आपको ले जानी होंगी। फिर यहाँ पर आप देख सकते हैं एक एक चीज़ें पॉइंट वाइज क्लियर हैं, तो आप ये जो है देख सकते हैं। बाकी जिस पर डाउट होगा वो कमेंट करें कि ये कैसे बनवाएं, तो मैं उसको आपको बता दूंगा। जो आपका ये मेडिकल सर्टिफिकेट है वो आपका जिला अस्पताल से यहाँ पर बन जाता है, जो मुख्य चिकित्सा अधिकारी, तो वहाँ से ये बन जाते हैं, तो इसको आप देख लें। यहाँ पर ये सारी चीज़ें हैं। बाकी कैरेक्टर सर्टिफिकेट, स्थानांतरण, माइग्रेशन, ये सभी चीज़ें आप यहाँ पर बनवा लें। एक एक चीज़ों को आप यहाँ पर जो है देख सकते हैं। तो ये तो हो गए जो इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट्स की बात। तो जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो आप सिलसिलेवार उसको पढ़ें और जो निर्धारित तिथि है 25 तारीख तक आप अपना एडमिशन अवश्य करवाएं। अदरवाइज़ क्या होता है कि जो आपका एडमिशन है वो निरस्त कर दिया जाता है और सेकंड counseling के लिए उन सीटों को वैकेंट कर दिया जाता है। तो इसका आप खासा ध्यान रखें। ये होगी जिन्होंने जिनको अपनी मनपसंद या फिर जिनको गवर्नमेंट कॉलेजेस मिल गए हैं और जो बीएड करना चाहते हैं तो वो एडमिशन ले ले। तो ये तो हो गया उनके लिए। अब बात करते हैं कि जिनके मान लीजिए 140 नंबर हैं उनको भी यहाँ पर सेल्फ फाइनेंस मिल रखा है, तो वो लोग क्या कर सकते हैं, इन सभी चर्चाओं पर जो है बातों पर चर्चा करेंगे।
तो पहली चीज़ आप ध्यान रखिए कि सेकेंड काउंसलिंग में जो सीट्स आती हैं वो जो पहली काउंसलिंग में जो रिक्त रह गई हैं वही सीटें आती हैं। तो इसमें कई ज़्यादा सीटें नहीं आएंगी, एक दो तीन इस प्रकार से यहाँ पर सीटें आती हैं कैटेगरी वाइज, या टोटल आप देख सकते हैं जैसे जनरल ओबीसी में एक दो तीन इस प्रकार से सीटें बची हुई आती हैं। तो इसका आप ध्यान रखें। तो सेकंड काउंसलिंग में अगर आप आ, आपकी कैटेगरी में आपके मार्क्स अच्छे हैं तो ही आपको मिल सकता है, अदरवाइज़ कम चांसेस होते हैं। तो आप जो जो कॉलेजेस मिल रहे हैं वो अभी आप करवा सकते हैं एडमिशन। और जैसे मान लीजिए किसी को 145 मार्क्स है या 142 है, जिसको लग रहा है कि सेकंड काउंसलिंग में हो सकता है तो वो वेट कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप अपना जो है एडमिशन करा सकते हैं। दूसरी चीज़, जो एसएसजे यूनिवर्सिटी का भी आप में से बहुत लोगों ने जो है एग्ज़ाम दिया होगा, तो उसका रिज़ल्ट जैसे आएगा काउंसलिंग का, तो फिर आप देख सकते हैं कि जो कॉलेज आपको अच्छा लगे वहाँ पर आप अपना एडमिशन ले सकते हैं। तो दूसरी चीज़ आप ये कर सकते हैं। बाकी कई सारे लोग जिनके जैसे 110, 115 इस प्रकार से मार्क्स थे, तो उनको इस बार अभी तक कॉलेज अलॉट नहीं हो रखी है। क्यों? क्योंकि इस बार मेरिट हाई गई है, तो सभी जो फर्स्ट काउंसलिंग में है ये सारे कॉलेजेस अलॉट नहीं हो रखे हैं। तो सेकेंड काउंसलिंग आप करवा सकते हैं। अदरवाइज जो प्राइवेट से करना चाहते हैं वो सिंपली क्या कर सकते हैं कि सीधे आप अब प्राइवेट कॉलेजों से कांटेक्ट कर सकते हैं, वहाँ पर आप एडमिशन ले सकते हैं। उनसे जो भी आपकी समस्या है सारी चीज़ें अगर आपको बता आप उनको बताएंगे तो आपको वहाँ पर एडमिशन आसानी से मिल जाता है, इसका आप ध्यान रखें। बाकी फ़ीस आपकी वो प्राइवेट जो सेक्टर है, सेगमेंट है, उसी की आपसे वो लेंगे। तो इस पर भी मैंने वीडियो बना रखे हैं। तो ये चीज़ें हैं, मैंने क्या क्या बताया कि अगर आपके अच्छे मार्क्स हैं, आपको लग रहा है कि सेकंड काउंसलिंग में आ सकता है, तो आप वेट कर सकते हैं और एसएसजेयू का भी वेट कर सकते हैं। साथ में जिनके कम मार्क्स हैं वो प्राइवेट में सीधे एडमिशन ले सकते हैं, क्योंकि उनको जो है सेकंड या थर्ड कोई भी काउंसलिंग आए उनको आप गवर्नमेंट मिलना मुश्किल ही होगा जिनके कम मार्क्स हैं। कम कितने, जैसे 115, 20 या 100 जिनमें भी इस रेंज में है। तो इन चीज़ों का आप ध्यान रखें, क्योंकि इस बार जो मैं काफ़ी सारे बच्चों से पूछ रहा था तो 145 से ऊपर या 150 से ऊपर यहाँ पर क्या गई है, मेरिट जा रखी है। क्योंकि कई सारे में इसमें जैसे कैटेगरी वाइज और जो स्ट्रीम है उस पर भी डिफ़र करता है, तो उस बेसिस पर यहाँ पर काफ़ी सारी जो है अच्छी मेरिट यहाँ पर गई है। तो इस हिसाब से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस बार गवर्नमेंट सीट, क्योंकि इस बार दो ही कॉलेज थे, ये भी कारण है। तो ये चीज़ें थी। बाकी एस एस जे यू का जैसे ही कोई भी अपडेट आएगा आपको चैनल पर मिल जाएगा। धन्यवाद।